हेलो एवरीवन, इस क्लास में आज हम लोग देखेंगे धर्म को एक सामाजिक संस्था के रूप में, यानी कि religion as a social institution. तो जब हम लोग Religion और धर्म की बात कर रहे हैं, इनके अर्थ की भी हम लोग बात करेंगे, लेकिन ये जो टॉपिक है religion as a social institution, ये इतना इम्पोर्टेंट क्यों है? और जब भी हम लोग सामाजिक संस्थाओं की या सोशल इंस्टीट्यूशंस की बात करते हैं तो उसमें Religion एक इतना इम्पोर्टेंट या इतना महत्वपूर्ण एक संस्था के रूप में कैसे जाना जाता है, इन सब पर चर्चा करेंगे। और इसका महत्व क्या है, इसके मेरिट्स Demerits क्या है और ये क्या रोल प्ले करता है, ये सब देखेंगे, फिलोसॉफिकली डिटेल में देखेंगे। लेकिन उसके पहले थोड़ी सी जो एटिमोलॉजिकल मीनिंग है वो देख लेते हैं। तो देखिए, हम धर्म की बात करें, धर्म का भी क्या अर्थ होता है ये देखेंगे और Religion क्या का क्या अर्थ होता है ये भी देखेंगे। तो सबसे पहले हम लोग इस टर्म यानी Religion टर्म की मीनिंग देख लेते हैं। ये लैटिन वर्ड रेलिगेयर से आया है, जिसका अर्थ होता है टू बाइंड यानी बांधना। रेलिगेयर एक लैटिन भाषा का शब्द है जिसका मतलब होता है बाइंड करना, बांध देना। कालांतर में यही रिलीजियो शब्द बना और इसी इस इसका अर्थ होता था ऑब्लिगेशन, रेवरेंस या बॉन्ड, जो कि यहीं से आ रहा है डायरेक्टली, ठीक है, जहाँ पे आप बंधे होते हैं, रेवरेंस की फीलिंग में भी आप बंधे होते हैं, ऑब्लिगेशन जहाँ होता है वहाँ आप बंधे होते हैं, बॉन्ड तो बंधना होता ही है। तो यही रिलीगियर रिलीजियो बना और इसी रिलीजियो से इंग्लिश टर्म Religion निकल के आया। सो रिलीजियो से Religion बना है और Religion का जो अर्थ, जो मीनिंग बहुत ही पॉपुलर है इंग्लिश डिक्शनरी के हिसाब से, वो ये है, यानी कि life under monastic vows, this is called religion. So इसका मतलब है कि ये जो इंस्टीट्यूशनलाइज्ड वे में जिसे धर्म कहते हैं आज के समय में, जैसे आज के समय का जो हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, बुद्धिज़्म, जैनिज़्म और यहूदी, पारसी, ये सब जो धर्म है जो कि एक बहुत इंस्टीट्यूशनलाइज्ड वे में पाए जाते हैं, जो किसी मोनेस्टिक वाउस से यानी किसी पूजा स्थान से जुड़े हुए होते हैं, जहाँ पे कि कोई धर्म गुरु होता है, कोई उनकी धर्म किताबें होती हैं एटसेट्रा, उस रूप में इसको समझा जाता है कि वो Religion कहलाएगा, जिसके द्वारा हम जीवन जीने का तरीका सीखते हैं और, और उसके कुछ वाउज होते हैं। इस रूप में Religion को समझा गया। लेकिन जब इसी के हिंदी या संस्कृत रूपांतरण को यानी इक्विवेलेंट को हम लोग देखते हैं, जिसे हम धर्म कहते हैं, तो अर्थ थोड़ा अलग हो जाता है। अब धर्म का अर्थ क्या है, एटिमोलॉजिकल मीनिंग आपने इंग्लिश में देख ली। अब संस्कृत की बात करें तो ये ध्री धातु से बना हुआ है, ध्री धातु से, और इसका अर्थ क्या होता है, धारण करना।
धारण करना, टू होल्ड, ठीक है, जैसे वहाँ पे टू बाइंड, यहाँ पे टू होल्ड, धारण करना। कहा भी गया है शास्त्रों में कि धृति जायते इति धर्म, जो धारण करता है वह धर्म है। और धर्म की अगर परिभाषाओं की बात करें तो कणाद के वैशेषिक सूत्र में कहा गया यतो अभ्युदयनी निःश्रेयस स धर्मः, जिससे अभ्युदय और निःश्रेयस इन दोनों की सिद्धि होती है वही धर्म है। महाभारत के कर्ण पर्व, पर्व में कहा गया धारणाद धर्म मित्याहु धर्मो धारयति प्रजा, यानी कि जो धर्म होता है वो प्रजा को एक सूत्र में बांधता है। तो यहाँ सब जगह पर, वैसे तो यहाँ देखा जाए तो सिर्फ बंधने का अर्थ नहीं है, लेकिन यहाँ भी बंधने का अर्थ है, यहाँ भी धारण करने का अर्थ है, और यहाँ पर आपको मुक्ति देने का भी अर्थ मिलता है। तो धर्म एक बहुत ही वाइड सेंस में यूज़ होने वाला एक टर्म है जिसका अर्थ किया जाए तो काफ़ी वृहद हो जाएगा, लेकिन आपको ये बहुत ही सिंपल और ब्रीफ मीनिंग में देखना है कि Religion को जब हम लेते हैं तो किस रूप में देखते हैं। वो एक इंस्टीट्यूशनलाइज्ड फॉर्मेट होता है धर्म का, जो आज के लैंग्वेज में प्रचलित धर्म है उस रूप में। जबकि जब हम धर्म की बात करते हैं, धर्म संस्कृत वर्ड की बात करते हैं, तब इसका मीनिंग थोड़ा अलग हो जाता है, जिसको ज़्यादातर कुछ लोगों ने वर्चूज़ के साथ, सदाचार के साथ, तो कुछ लोगों ने इसको मूल्यों के साथ, कुछ लोगों ने इससे कर्तव्य के साथ जोड़ा है। तो धर्म का ये अर्थ हो जाता है। यदि आप ये बहुत सारे अंतर जानना चाहते हैं कि धर्म और Religion में अंतर क्या है, तो आप कुछ मिनट के लिए इसे पॉज करके ये पढ़ सकते हैं और देख सकते हैं कि धर्म और Religion यदि एटिमोलॉजिकली देखा जाए या उनके रूट जो देखे जाएं तो कुछ डिफरेंसेस शो करते हैं। वो डिफरेंसेस किन किन स्तरों पर हो सकता है, वो कॉन्सेप्चुअल हो सकता है, वो स्कोप वाइज हो सकता है, वो फ्लेक्सिबिलिटी के रूप में हो सकता है या कल्चरल कॉन्टेक्स्ट के रूप में हो सकता है, वो यूनिवर्सल है या पर्टिकुलर है इस रूप में हो सकता है, और दोनों में काफ़ी अंतर दिखता है। तो आप इसे एक बार ध्यान से पढ़ लें और एक बार ज़रूर इस चीज़ को दिमाग में बैठा लें कि धर्म और Religion ये दोनों एक नहीं हैं। ध्यान दीजिए, धर्म और Religion दोनों एक नहीं हैं, लेकिन आम बोलचाल की भाषा में या लेमैन जो होते हैं, जो नॉर्मल पर्सन होते हैं, इन दोनों को एक ही समझते हैं। धर्म बहुत ही व्यापक है, इसका एक हिस्सा Religion कहला सकता है। तो धर्म में ये सारी चीज़ें आ जाती हैं जो Religion में है, लेकिन Religion में धर्म का पूरा का पूरा स्वरूप नहीं आता है, ठीक है। तो ये बहुत ही यूनिवर्सल होता है और बेसिकली ये शब्द चूँकि हिंदू कल्चर से या आप कह सकते हैं इंडियन कल्चर से लिया गया है, तो इसका एक डीपली रूटेड इम्पैक्ट है इंडियन कल्चर में। खैर, इसे रोक कर आप देख कर पढ़ सकते हैं। अब हम लोग थोड़ी सी बात करते हैं कि वेस्ट में इसको कैसे डिफाइन करने की कोशिश की गई। तो एमिली दुर्खैम का कहना था कि धर्म क्या है या धर्म अब जिसको हम लोग Religion के सेंस में लेंगे, क्योंकि वेस्ट में Religion की तरह से समझा गया है और ईस्ट में यानी कि इंडियन कॉन्टेक्स्ट में धर्म की तरह से समझा गया। लेकिन कालांतर में दोनों काफ़ी एक हो जाते हैं और अभी जब हम लोग धर्म कहते हैं या धर्म को जब हम सामाजिक संस्था के रूप में या religion as a social institution के रूप में ले रहे हैं तो लगभग हम दोनों को एक सेंस में ले रहे हैं और उस सेंस में ले रहे हैं जिस सेंस में आज का धर्म प्रचलन में है, ठीक है। लेकिन फिर भी हम देखें कि वेस्ट में क्या डेफिनेशन किया गया, तो एमिली दुर्खीम का ये डेफिनेशन है कि religion is a unified system of belief and practices relative to sacred things. यानी एक ये यूनिफाइड सिस्टम है। किन का सिस्टम है ये? बिलीफ्स का और प्रैक्टिसेस का, विश्वास का और कुछ जो प्रचलन में है, कुछ व्यवहार में है, उन चीज़ों का। किन से रिलेटेड? सैक्रेड थिंग्स से रिलेटेड, जो पवित्र चीज़ें हैं उनसे रिलेटेड। ये तो एमिली दुर्खीम का कहना था। लेकिन मार्क्स का एक बहुत ही फेमस डेफिनेशन है, वो धर्म को सीधे सीधे क्या कहते हैं कि ये एक नशा है। किसका नशा है? अफीम का। तो धर्म एक अफीम है, यानी कि ये धर्म को नेगेटिव सेंस में लेते हैं। अब अगर दोनों धर्म और Religion के अंतर आपने रोक करके वीडियो को पॉज करके देख लिया होगा तो आप समझ गए होंगे कि ब्रॉडर सेंस में या आज के प्रचलित सेंस में जिस धर्म की हम बात कर रहे हैं या Religion की बात कर रहे हैं, उसे ऐसे कहा जा सकता है कि ये कल्चर का कैसा एस्पेक्ट है, जहाँ पर कि फीस्ट, फेस्टिवल्स, गॉड या गॉडेसेस या बहुत सारे डेटीज़, मैरिजेस, फ्यूनरल्स और बहुत सारी services, what should we do, what should we not do, kind of music and art, meditation, initiation, initiation बहुत सारी चीज़ों में जिसको हम आप लोग दीक्षा कहते हैं, सैक्रिफाइस और सर्विस और बहुत सारे एस्पेक्ट, ये सब जुड़े होते हैं। तो कल्चर के ये जो एस्पेक्ट्स हैं बेसिकली ये धर्म से रिलेटेड माने जाते हैं। इसीलिए आप देखेंगे कि हर एक धर्म का अपना एक प्रोस्पेक्टस होता है, अपना एक तरीका होता है कि शादियाँ कैसे होंगी। जैसे आप सिंपली आप एक शादी होते हुए देख के बता सकते हैं कि ये क्रिश्चियन की मैरिज है या हिंदू विवाह हो रहा है या किसी मुस्लिम का निकाह हो रहा है, क्योंकि उनका पैटर्न ऐसा है, वो कल्चरल एक एस्पेक्ट है। तो उनके विवाह का तरीका, फ्यूनरल्स आप देख के बता सकते हैं, उनके फेस्टिवल्स अलग होते हैं, उनके गॉड और गॉडेसेस अलग होते हैं, उनके मिथ्स का और जो, जो लिटरेचर है वो डिफरेंट होते हैं, उनके टेक्स्ट डिफरेंट होते हैं। Sometimes very much you know focus is on the language as well. तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये धर्म का हिस्सा बनती हैं और इसी रूप में हम institution की तरह धर्म को देखने जा रहे हैं। अब देखिए, Religion जो है वो एक पर्सनल थिंग नहीं है।
जैसे कि अब धर्म की बहुत सी परिभाषाएँ हैं, अगर आप देखना शुरू करेंगे तो हिस्ट्री में बहुत सी परिभाषाएँ आपको मिलेंगी। लेकिन कुछ लोग धर्म को क्या कहते हैं कि एक पर्सनल चीज़ है, ये एक व्यक्तिगत विषय है, ठीक है। लेकिन आ, कुछ लोग ये भी कहते हैं कि ये पर्सनल विषय नहीं है, ये एक सामाजिक संस्था है और सामाजिक संस्थाओं का मूल है। तो ये बहुत ही हाईली ऑर्गेनाइज्ड है, इंटीग्रेटेड सेट ऑफ बिलीफ्स है या हमारे बिहेवियर का इंटीग्रेटेड सेट है। और जो नॉर्म्स हैं वो सेंटर्ड होते हैं किन पे, बेसिक सोशल नीड्स और वैल्यूज़ पे। इसका मतलब है कि सिर्फ पर्सनल कह के हट जाना ये सही नहीं है। Religion काफ़ी हद तक सोशल नीड्स और वैल्यूज़ पर डिपेंड करता है और इस given set of you know individuals में जो कि एक सोसाइटी बना रहे हैं, सिर्फ किसी एक व्यक्ति से धर्म निर्धारित नहीं हो रहा है, ठीक है। वो व्यक्तिगत धर्म हो सकता है आपका, लेकिन वो दूसरे सेंस में धर्म कहा जाएगा। लेकिन जब आप धर्म एज या religion as a social institution की बात कर रहे हैं, तब ये कम्प्लीटली पर्सनल थिंग नहीं होगा। फिर कुछ लोग क्या कहते हैं, धर्म को और नीति को एक ही मानते हैं, यानी कि मोरालिटी या आप एथिक्स समझ सकते हैं कि Religion और एथिक्स एक ही है। और कुछ लोग इसीलिए धर्म को नीति शास्त्र मानते हैं। कुछ लोग कहते हैं कि धर्म क्या है, जो भी काम यानी जो भी कर्म आप निस्वार्थ भावना से करते हैं वो क्या है, धर्म है। कुछ लोग ऐसा कहते हैं। कुछ लोगों ने कहा कि हमारा कर्तव्य जो है वही धर्म है। तो ये सारी चीज़ें धर्म के रूप में मिल, मिल रही हैं। और अगर कुछ भी करके अगर व्यक्ति का परोपकार ही किया जाए या निस्वार्थ भावना से कोई कर्म किया जाए और उसी को धर्म कहा जाएगा, तब तो जितने भी ये वाद हैं जैसे कि प्रजातंत्रवाद, पूंजीवाद, समाजवाद, साम्यवाद, ये सभी धर्म ही कहलाएँगे। और अगर ऐसा आप नहीं मानते हैं तो फिर उसी सेंस में Religion को लीजिए जिस सेंस में अभी ये प्रचलन में है। अब कुछ लोग कहते हैं कि धर्म जो है वो अंधविश्वास है। तो अंधविश्वास के रूप में कुछ लोगों ने धर्म की व्याख्या करने की कोशिश की कि कम्प्लीटली अंधविश्वास है, इसमें कुछ भी ऐसा नहीं है जो साइंटिफिक हो या जिसको हम सामान्य जनजीवन में प्रयोग करें। तो बहुत सारे लोग पॉजिटिवली, बहुत सारे लोग निगेटिवली धर्म को देखते हैं, लेकिन इतनी बात तो ज़रूर कही जा सकती है कि जहाँ पर हम लोग धर्म की बात करते हैं या Religion की बात करते हैं, वो कहीं ना कहीं हमें परम श्रेय की तरफ ले जाता है। हर एक धर्म देखिए कहीं ना कहीं ईश्वर से या अलमाइटी से, सम्मम बोनम से या मोक्ष से, लिबरेशन से, सैल्वेशन से जुड़ा होता है। तो ये जो मेटाफिजिकल आइडियाज़ हैं, कंसेप्शंस हैं, जिनको आप कहते हैं कि आप ट्रांसेंड करते हैं इस वर्ल्ड को, इस फिनोमिनल वर्ल्ड को, और आप अपने स्पिरिट से मिलते हैं, अपनी आत्मा से, अपने सोल से मिलते हैं, उस तरीके की कुछ कुछ बातें यहाँ धर्म में की जाती हैं। और अक्सर हम उसी मनुष्य को धार्मिक कहते हैं जो भक्ति करता है या पूजा पाठ करता है, रिचुअल्स करता है। आप देखेंगे कि आप कहेंगे कि ये बहुत धार्मिक व्यक्ति हैं क्योंकि ये धर्म कर्म के काम करते हैं, तो कर्म कांड हो जाता है और बहुत सारी चीज़ें। तो अक्सर बहुत क्लैरिटी लोगों को नहीं मिल पाती है कि धार्मिक कहें तो कहें किसे, जो पूजा पाठ कर्मकांड करता है उसे, या जो निस्वार्थ रूप से अपना कर्म कर रहा है, लोगों की सेवा कर रहा है उसे, या फिर जो जो व्यक्ति ये सब नहीं करके सिर्फ चुपचाप भक्ति करता रहता है, अपने घर में पड़ा रहता है, भजन करता है उसे, तो आखिर धार्मिक कहें किसे। तो ये सारी चीज़ें तो होती रहती हैं और कंफर्मेशन पाने में बड़ी दिक्कत होती है। लेकिन अगर आप Religion को एनालाइज करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे, तो आप पाएंगे कि Religion में रिलीजियस एक्सपीरियंसेस को बहुत महत्व दिया जाता है। न सिर्फ रिलीजियस एक्सपीरियंसेस बल्कि आपके जो कुछ विश्वास हैं, रिलीजियस बिलीफ्स, और आपके कुछ सर्टेन रिचुअल्स जो कि रिलेटेड होते हैं उस पर्टिकुलर Religion से, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। और इसी कारण बहुत सारे धर्म हैं और उन्हीं सब धर्मों की हम कहीं ना कहीं बात करते हैं जब इसे एक सामाजिक संस्था के रूप में लिया जाता है। लेकिन जैसा कि आप जानते हैं कि धर्म जब वाइडर सेंस में लेंगे तो एक प्राकृतिक संस्था की तरह देखा जा सकता है, और जब उसे हम स्पेसिफिक टर्म में लेंगे तो वो संस्था, सोशल संस्था या सामाजिक संस्था की तरह देखा जा सकता है। अब आप लोग जानते हैं कि भारतवर्ष में जैसे कि पिछले सेमेस्टर में, थर्ड सेमेस्टर में बेसिकली इंडियन एथिक्स वाले पार्ट में आप लोगों ने ये चीज़ें पढ़ी थी कि धर्म को जब हम लोग भारतवर्ष में देखने की कोशिश करते हैं तो इसे दो तरीके से देखा जाता है, जिसे बेसिकली हम लोग सामान्य धर्म कहते हैं और दूसरा क्या है, वर्ण धर्म या इसी को विशेष धर्म। तो वर्ण धर्म या आप इसे विशिष्ट धर्म कह लीजिए, ठीक है। और इसमें सिर्फ वर्ण ही नहीं बल्कि आश्रम धर्म भी आ जाता है। तो कुछ आपके तो कॉमन धर्म हैं, ठीक है, ये इंडियन कॉन्टेक्स्ट में बात हो रही है, और कुछ आपके वर्णाश्रम धर्म है। इस तरीके की बात इंडियन कॉन्टेक्स्ट में, इंडियन फिलोसफी में किया जाता है। अब बहुत सारे जितने भी लोग हैं सोसाइटी में, जैसे ये सोसाइटी, इसमें ये बहुत सारे इंडिविजुअल्स हैं, तो इन सब के कुछ कॉमन धर्म होंगे जिसे सामान्य धर्म कहेंगे, जैसे कि श्राद्ध करना, कर्म करना, तप करना, सत्य बोलना, गुस्सा नहीं करना यानी क्रोध नहीं करना, एक पत्नी के साथ रहना, और शौच यानी कि सफाई, और आत्मज्ञान प्राप्त करना, ये सारी चीज़ें। इसी तरीके से जैसे मनु ने कहा था, मनु का एक बहुत फेमस वो श्लोक भी है कि धृति क्षमा दमोस्तेयम शौचम इंद्रिय निग्रह धीर्विद्या सत्यम क्रोधो इति धर्म दश लक्षणम, यानी धर्म के उन्होंने दस लक्षण बताए थे, वो सामान्य धर्म के लक्षण उन्होंने बताए थे। और जब वर्ण धर्म की बात करते हैं तो आपको पता है कि चार वर्ण हैं और चार आश्रम हैं, जिनके बारे में आप पहले ही पढ़ चुके हैं। तो वो चार वर्ण क्या क्या हैं?
चार वर्ण हैं आपके, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। ये चार वर्ण इनके सबके अलग अलग कर्तव्य हैं, उन्हें ही वर्ण धर्म कहा गया। यहाँ पे आप साफ साफ देख सकते हैं कि धर्म और कर्तव्य को एक सेंस में लिया जा रहा है, ठीक है। फिर उसके बाद चार जो आश्रम हैं, यानी कि हमारे जो ब्रह्मचर्य आश्रम है, गृहस्थ आश्रम है, वानप्रस्थ आश्रम है, संन्यास आश्रम है, उन सब के अनुसार भी मनुष्यों के अलग-अलग कर्तव्य निर्धारित किए गए हैं, धर्म निर्धारित किए गए हैं। तो इस रूप में धर्म को देखा जाता है जब हम लोग इंडियन कॉन्टेक्स्ट में बात करते हैं। लेकिन जब वेस्टर्न कॉन्टेक्स्ट में बात कर रहे हैं तो थोड़ा सा जो टोन है, थोड़ा सा जो मोटिव या ऑब्जेक्टिव है वो डिफरेंट हो जाता है। तो इन सब बातों को ध्यान में आपको रखना है कि जब धर्म कह रहे हैं तो क्या सेंस निकल रहा है, जब उसको Religion कह रहे हैं तो क्या सेंस निकल रहा है, और जब Religion is equal to धर्म यानी दोनों को इक्विवेलेंट टर्म की तरह ले रहे हैं तब क्या अर्थ निकल रहा है। इतनी बातों को ध्यान में रखते हुए ही हमें आगे बढ़ना है। देखिए मॉडर्न सोशियोलॉजी के फाउंडर जो फिगर्स हैं उनके रूप में मार्क्स को, दुर्खीम को और मैक्स वेबर को लिया जाता है और इन लोगों ने बहुत सारे काम किए। अब एक और ये चार्ट है जिसे आप यहाँ पे पॉज करके कुछ देर तक ध्यान से देख सकते हैं और ये देख सकते हैं कि अगर हम Religion या धर्म की बात कर रहे हैं, ठीक है, धर्म यहाँ पे Religion की तरह ही आप लेके चलिएगा, तो इनके मेरिट्स और Demerits क्या-क्या हो सकते हैं और किन-किन ग्राउंड्स पर इनके मेरिट्स और Demerits देखे जा सकते हैं। अगर आप इसे डिटेल में देखना चाहते हैं तो आप यहाँ पर स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या यहाँ पर वीडियो को पॉज कर सकते हैं और ये चार्ट कंपेयर करके देख सकते हैं कि इस स्पेसिफिकली बहुत ही इनिशियल लेवल पर या नॉर्मल अंडरस्टैंडिंग के तौर पे धर्म या Religion में क्या-क्या मेरिट्स और Demerits देखने को मिल सकती हैं। अब आइए आगे हम लोग बात करेंगे इसी की थोड़ी खुल के। जे एस मैकेंजी का एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट जो मत था जिसके बारे में उन्होंने बात की कि जो धर्म होता है उसमें बहुत सारी कमियां होती हैं, ठीक है। तो धर्म की उन्होंने बहुत सारी कमियां गिनाई हैं, लेकिन इसके पहले धर्म की अगर हम कमियां देखना चाहते हैं तो हम एक बार ये भी देख लें कि धर्म की अच्छाई क्या है, आखिर समाज में धर्म का महत्व क्या है, ठीक है। तो या तो हम लोग इसको पहले कर लेते हैं, चलिए पहले तो हाँ पहले ठीक है यही Demerits देख लेते हैं, उसके बाद हम लोग समाज में धर्म का स्थान देखेंगे। तो सबसे पहले Demerits के तौर पे जे एस मैकेंजी ने कहा कि ये जो धर्म है या Religion है इसमें बहुत सारी कमियां, इसके बहुत सारे दोष हैं, क्योंकि हिस्ट्री अगर देखी जाए या धर्मों का अध्ययन किया जाए सारी दुनिया में तो ये पता चलता है कि कोई भी जो धर्म है या कोई भी Religion है उसमें मेनली ये ten types ten types of demerits या फ्लॉज देखने को मिलते हैं। सबसे पहले वो कहते हैं कि इसमें डॉगमास होते हैं, अंधविश्वास, ठीक है। अंधविश्वास, उन्होंने कहा कि हर एक धर्म के अंदर कुछ ऐसा विश्वास है जिसका कोई रैशनल इंटरप्रिटेशन नहीं है, तो इसलिए डॉगमास हर एक Religion में पाया जाता है, जो कि एक डीमेरिट की तरह उन्होंने देखा। फिर वो कहते हैं कि धर्म जो है वो मूर्ति पूजा करता है, आइडल वर्शिप करता है।
वैसे तो इस्लाम जो है वो अपने आप को मूर्ति भंजक कहता है, वो कहता है कि हम मूर्ति पूजा में विश्वास नहीं करते। मेनली धर्म जो है मूर्ति पूजा में विश्वास करते हैं एक्सेप्ट इस्लाम। लेकिन इस्लाम को अगर ठीक से देखा जाए और एनालाइज किया जाए तो वहाँ पर भी शब्द की पूजा तो होती ही है। तो वहाँ पे वर्ड की पूजा होती है, वहाँ पे बुक की पूजा होती है, कुरान की वो पूजा करते हैं, वो अल्लाह की पूजा करते हैं। तो आ, कुछ तौर पे देखा जाए तो ये कहा जा सकता है कि एक प्रकार की शब्द हो या पुस्तक हो, उसकी पूजा करना, उसकी उपासना करना भी एक तरीके का जो है कंक्रीट वर्शिप ही है, वो भी एक आइडल वर्शिप ही है। ऑल्दो इसमें आ, कितना लॉजिकल इनपुट है ये एनालाइज करने का विषय है कि इसको हम मूर्ति पूजा में रखें या ना रखें, पर सिंबल वर्शिप तो है ही आ, इस्लाम में। तो इसीलिए कुछ लोगों का कहना है कि मनुष्य जो है वो निराकार का ध्यान भी अगर करना चाहे, जैसे इस्लाम सिखाता है या अद्वैत वेदांत सिखाता है कि निराकार की पूजा करनी है जिसका कोई आकार नहीं है, निर्गुण ब्रह्म की पूजा करनी है, तो भी आपको साकार प्रतीक से होके जाना पड़ता है। खैर, ये आइडल वर्शिप को जे एस मैकेंजी ने एक डीमेरिट की तरह से देखा था Religion के। तीसरा अगर देखा जाए तो जे एस मैकेंजी कहते हैं कि हर एक Religion जो है वो थोड़े रूढ़िवादी होते हैं, मतलब उसमें कंजर्वेटिविज्म बहुत होता है। और वो वो कहते हैं कि अक्सर ये लोग क्या करते हैं कि टेस्टिमनी की अथॉरिटी को मानते हैं, यानी कि जो आप्त वाक्य हैं उनकी अकाट्यता बताते हैं। जैसे हर एक धर्म को आप देखेंगे कि बाइबल में कुछ लिखा है, कुरान में कुछ लिखा है, वेदों में कुछ लिखा है, तो अब वो अकाट्य सत्य है, उस पर अब आप आलोचना नहीं कर सकते और वही सत्य है। ऐसा जेएस मैकेंजी कहते हैं कि ये तो रूढ़िवाद है कि मनुष्य की जो आलोचना की शक्ति है उसी के विरोध में ये खड़ा हो जाता है और कहता है कि जो लिख दिया गया, जो बोल दिया गया, जो कह दिया गया वही सत्य है। यहाँ पर मनुष्य के प्रोग्रेस को रोकने का काम होता है, ऐसा मैकेंजी मानते हैं और जिसे वो एक डीमेरिट ऑफ Religion के तौर पे देखते हैं। चौथी बात की जाए तो वो कहते हैं कि जो धर्म होते हैं वो अक्सर डिविजनिज्म सिखाते हैं, वो जातिवाद सिखाते हैं, वो बांटते हैं, वो जाति और संप्रदाय में बांटते हैं। हर एक धर्म को आप देखिए, कैथोलिक, प्रोटेस्टेंट, ठीक है, फिर शी सिया और सुन्नी, शिया और सुन्नी, फिर हमारे यहाँ ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, ये सब क्या है? ये सारे जो हैं डिवीजन्स हैं और धर्म ने ही धर्म ने ही ये डिवीज़न सिखाए हैं। तो मैकेंजी कहते हैं कि धर्म में ये जो डिवीज़न है उसकी वजह से प्रेम के जगह पर घृणा फैलती है, हैट्रेड फैलता है, क्लैशेस और कॉन्फ्लिक्ट्स बढ़ते हैं, संप्रदायवाद बढ़ता है, जातिवाद बढ़ता है, इसलिए ये एक डीमेरिट है धर्म के अंदर। फिर वो कहते हैं कट्टरता, रिगरिज्म। रिगरिज्म को वो कहते हैं कि ज़्यादातर धर्म जो है वो कट्टरता की शिक्षा देते हैं और वही कट्टर होके व्यक्ति क्या करता है कि बहुत सारे गलत कदम उठाता है, क्योंकि जब आप अपने Religion को सुपीरियर मानने लगते हैं और कट्टर हो जाते हैं उसको लेके, तब आप उसके लिए, उस धर्म के लिए, उस धर्म के नाम पे किसी को भी मार सकते हैं। और ऐसा देखा गया है कि कट्टरता के वश में आके मनुष्यों ने अपने पड़ोसियों, बाल बच्चों, पति, पत्नी या कभी-कभी तो आत्महत्या भी कर लेता है, किसी की भी हत्या कर सकता है। तो ये रिगरिज्म देखने को मिलता है धर्म में, ऐसा मैकेंजी का मानना है। फिर वो कहते हैं कि इसमें हिपोक्रेसी है, पाखंड है, धर्म में बहुत पाखंड होता है। वो कहते हैं कि धर्म की जो अनुभूति है, जो रिलीजियस एक्सपीरियंस होता है, वो हर एक व्यक्ति को एक जैसा नहीं होता है, क्योंकि कई व्यक्ति जो हैं वो दिखावा करते हैं कि वो बड़े धार्मिक हैं। आपको ये अक्सर देखने को समाज में मिलेगा कि जो लोग खुद को धार्मिक कहते हैं वही धर्म के सबसे बड़े विरोधी हैं। और धर्म की जो सच्ची शिक्षा है, जो जो मूल मंत्र है धर्म का, उसी को ही नहीं मानते। यानी सबको एक समान देखना, किसी के साथ भेदभाव नहीं करना, सबसे प्रेम करना, ये सब जो धर्म के मूल हैं उन्हीं को नहीं मानते और पाखंड करते हैं, दिखावा करते हैं और उनके वर्ड्स में और एक्शंस में कोई कंसिस्टेंसी नहीं होती है। तो इसलिए वो हिपोक्रेसी कहते हैं कि धर्म के अंदर पाई जाती है। फिर वो कहते हैं इंडिविजुअलिज्म, व्यक्तिवाद होता है धर्म के कारण। यानी कि वो कहते हैं कि ये जो धर्म है वो व्यक्तियों में कई बार इस भावना को भी बढ़ाते हैं कि एक नया धर्म चलाया जाए। इंडिविजुअलिज्म बढ़ाता है, इगोइज्म बढ़ाता है और इसी के कारण बहुत सारे लोग कुपंथ चलाते हैं, अपना अपना नया पाथ सेट करने लगते हैं। इसके लिए बहुत सारे एग्जाम्पल हैं। ज़रूरी नहीं कि वो हमेशा गलत रास्ते पर चलाने के लिए ही प्रयोग किए जाते हैं, कई बार धर्म पर प्रयोग किया जाता है और कुछ लोगों ने इतिहास में ऐसा किया है। जैसे अकबर की बात की जाए तो आपको पता है कि अकबर ने दीन इलाही धर्म चलाया था, ठीक है। फिर अंबेडकर जी की बात की जाए, अंबेडकर जी ने भी एक नया धर्म चलाया था। नया धर्म क्या, वो बुद्ध धर्म, बौद्ध धर्म के अंदर ही उन्होंने नवयान की स्थापना की थी, नवबौद्धयान या जिसे नवयान भी कहा जाता है। तो ये भी एक तरीके का नया धर्म ही था। फिर अकबर का दीन इलाही भी एक नया, नया धर्म ही था, ठीक है। तो इस तौर पर ये कहते हैं कि व्यक्ति जो है अक्सर इंडिविजुअलिज्म की तरफ बढ़ जाता है। फिर मिस्टिसिज्म, मिस्टिसिज्म को भी एक डीमेरिट की तरह लेते हैं कि ज़्यादातर धर्म जो है वो रहस्यवाद की शिक्षा देते हैं और जब आप रहस्यवाद की तरफ बढ़ते हैं तब आप सोसाइटल इश्यूज़ को ध्यान में नहीं रखते हैं, उनके लिए कोई रेजोल्यूशन नहीं देखते हैं, बल्कि सिर्फ अपना जो रिलीजियस एक्सपीरियंस है, जो मिस्टिकल एक्सपीरियंस है, उसी को पाना चाहते हैं। ऑल्दो इसमें कितनी सच्चाई है ये तो देखने लायक है, क्योंकि बहुत सारे मिस्टिक्स, चाहे वो महात्मा बुद्ध रहे हों या श्री अरबिंदो रहे हों या अन्य लोगों को भी आप ले सकते हैं, वो मिस्टिक्स थे, वो योगी थे, लेकिन उन्होंने सोसाइटल इश्यूज़ को एड्रेस किया, उसके लिए रिजोल्यूशंस भी बताए हैं। तो ऐसा नहीं कहा जा सकता, बट फिर भी इन्होंने ऐसा देखा है, मैकेंजी का ये कहना है। फिर वो कहते हैं traditionalism is a flaw in religion, कि ज़्यादातर जो धर्म है वो श्रद्धा के कारण सिर्फ होते हैं या वो आपके अंदर ट्रेडिशनलिज्म को बढ़ाते हैं, सेंस को डेवलप नहीं करते, सिर्फ परंपरा पर चलते हैं। और इसीलिए वो कहते हैं कि ज़्यादातर लोग जो हैं वो अपने धार्मिक कृत्यों को करते रहते हैं, उनको पता ही नहीं कि वो क्यों कर रहे हैं या इसके पीछे का कारण क्या है, उसके पीछे का ऑब्जेक्टिव क्या है, रीज़न क्या है। वो सिर्फ जानते हैं कि मेरे धर्म में इस तरीके से होता है, तो जन्म से लेके विवाह से लेके मरने तक के जितने संस्कार होते हैं वो परंपरावश ही, वश ही करते हैं और उसका रियल मीनिंग नहीं जानते हैं। ऐसा मैकेंजी का कहना था।
और इसीलिए वो कहते हैं कि कुछ लोग तो सिर्फ इसी ट्रेडिशन के कारण जाते हैं, पिलग्रिमेज पे जाते हैं या टेम्पल्स में जाते हैं या पूजा करते हैं, उनमें आस्था नहीं होती, बस ट्रेडिशन फॉलो करते हैं। खैर, टेंथ नंबर पे वो कहते हैं कि जो सुपीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स होता है किसी Religion में, वो एक Religion को या धर्म को कुधर्म बना देता है। और ये कहते हैं कि ज़्यादातर Religion यही काम करते हैं। ऑल्दो अब आपको ये देखना पड़ेगा कि ये जो कमियां मैकेंजी बता रहे हैं, ये, ये धर्म की या Religion की कमियां हैं या व्यक्ति के व्यक्तित्व की कमियां हैं। ठीक है, ये मनुष्य जो इंडिविजुअल्स हैं जो कि पार्टेक करते हैं Religion में, ये उनकी कमियों के कारण, उनके साइकोलॉजिकल डिफेक्ट, उनके एटीट्यूडनल डिफेक्ट, उनके इग्नोरेंस के कारण होता है या Religion के कारण होता है, ये एनालिसिस करने का विषय है। और इस पर आप सभी लोगों को सोचना चाहिए कि क्या ये जे एस मैकेंजी का बताया हुआ जो फ्लॉज है Religion में, ये जो Demerits हैं, क्या ये रिलीजन्स के लिए सटीक बैठती हैं या उस धर्म को मानने वाले जो लोग हैं उनके कारण ये कुरीतियाँ फैल रही हैं, उनके कारण ये सारे प्रॉब्लम्स अराइज हो रहे हैं। तो जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं कि धर्म के ये जो दोष हैं उनको समय-समय पर सुधारने के लिए बहुत सारे रिफॉर्मेटिव्स, अ, टेक्निक्स अपनाई गई हैं, बहुत सारे समाज सुधारकों ने, सोशल रिफॉर्मर्स ने काम किया है। और ऐसा माना जाता है कि धर्म की रक्षा जो है वो धार्मिक व्यक्ति नहीं करते हैं, बल्कि जो धर्म है वही धार्मिक लोगों की रक्षा करता है। तो आपने सुना भी होगा, धर्मो रक्षति रक्षितः, जो धर्म की रक्षा करता है उसकी रक्षा धर्म करता है। इसका मतलब है कि आपको हमेशा अपने धर्म के अनुसार चलना चाहिए। अब धर्म का यहाँ पे आप क्या अर्थ लगाएंगे या आपकी बुद्धि विवेक पर निर्भर करता है कि आप अपने कर्तव्य से धर्म को निर्धारित करते हैं या धर्म की ये जो कमियां हैं इनको अप्लाई करते हुए जो धर्म बन रहा है, जो स्पेसिफिक, अ, Religion बन रहा है, जिसके नाम पे मार काट होती है, जिसके नाम पे हिंसा होती है, जिसके नाम पे इतने वार हुए हैं और अभी भी हमारा सोसाइटी डिवीज़न में फंसा हुआ है, उस धर्म को मान के चलते हैं। It's up to you. But ये एक बर्निंग इशू है, एक क्वेश्चन है कि धर्म के जो दोष उत्पन्न हो जाते हैं किसी भी धर्म में, उन दोषों को तो दूर तभी किया जा सकता है ना जब धर्म की हमें इनोसेंट, अ, जो फीलिंग है वो हो। और कभी भी हम जब धर्म का प्रचार करें तो उस भावना से ही करें कि ये धर्म हम किसी पर लाद नहीं रहे, मेरा धर्म, मेरा अपना धर्म अच्छा है, सच्चा है, लेकिन दूसरे लोगों का भी धर्म है। इसीलिए इस पर हम लोग कुछ और बात करेंगे जो कि कंक्लूजन पार्ट में होगा। तो कंक्लूजन में हमने Demerits को रिमूव करने की बात की और ये भी देखा कि धर्म, धर्म की रक्षा करने वालों की रक्षा धर्म करता है। रिलीजियस टॉलरेंस और सर्वधर्म समभाव की यहाँ पर बात करनी बहुत ज़रूरी है। क्यों ज़रूरी है कि आप देखिए कि, अ, गांधी जी ने कहा था कि वैष्णव जन तो तेने कहिए जे पीड़ पराई जाने रे। तो वैष्णव जन किसको कहेंगे? धार्मिक व्यक्ति उसको कहेंगे जो दूसरों की पीड़ा जानता हो, समझता हो। इसी तरीके से हमारे शास्त्रों में ही नहीं, बहुत सारी जगह पे, जैसे क्रिश्चियनिटी में भी ये बात कही जाती है, फॉरगिवनेस का जो कॉन्सेप्ट है, ठीक है, दूसरों की पीड़ा देखना, दूसरों को माफ़ करना, उनकी गलतियों को माफ़ कर, करके उनको सुधरने का एक मौका देना, ये धार्मिक होने का लक्षण है। तो इसलिए हम जब धर्म की बात करें समाज में तो हम ये कह सकते हैं कि देखिए एंशिएंट टाइम में क्या होता था कि जो समाज है और इसकी जो बहुत सारी संस्थाएँ थीं, ये सारी संस्थाएँ धर्म के अधीन थीं। यानी धर्म जो था वो इन संस्थाओं को चलाने का काम करता था, ठीक है। ये संस्थाएँ धर्म से ही संचालित होती थीं और इसीलिए समाज को कैसा समाज माना जाता था? धर्म मूलक सम-, समाज माना जाता था। पहले का समाज ऐसा ही था। तो मनुष्य और समाज के जितने आइडियल्स होते थे वो बेसिकली धर्म से या Religion से ही निकलते थे। धर्म से ही जो है फाइनेंस के काम होते थे, धर्म से ही आ, काम होता था। जैसा कि आप जानते भी होंगे, धर्म अर्थ काम मोक्ष की जब आप बात करते हैं तो ऐसा काम, ऐसा अर्थ जो धर्म मूलक हो, जो धर्म के द्वारा गाइडेड हो, उसी की प्राप्ति की बात होती है। और जब आप इस तरीके के काम, इस तरीके के अर्थ को आ, साधते हैं तभी आप मोक्ष की तरफ बढ़ते हैं। तो ये बातें तो हम लोग पढ़े हुए हैं पुरुषार्थों में। लेकिन धर्म की व्यवस्था जो है वो ज्ञानी लोगों के द्वारा की गई, ठीक है, जिन लोगों को सत्य का साक्षात्कार हुआ। तो सत्य को देखा कुछ ज्ञानी लोगों ने, ऋषि मुनियों ने देखा और उन्होंने धर्म की स्थापना की, ठीक है। अब धर्म जब आ गया तो इसी तरह से जो व्यवस्था हुई, अ, सिर्फ इंडिया में ही नहीं बल्कि आप देखेंगे पश्चिम एशिया में देखेंगे कि पैगंबरों ने और अ, यहूदी, ईसाई, इस्लाम धर्म, जितने भी धर्म हैं उन सब की स्थापना की। तो ये जो ज्ञानी हमारे यहाँ हैं उसी तरीके से कहीं पर पैगंबर हैं और ये सारे लोग जो देवदूत हैं ये सभी क्या कर रहे हैं, धर्म की स्थापना कर रहे हैं और धर्म फिर क्या कर रहा है, समाज की स्थापना कर रहा है। तो ये एक परंपरा चली और ये जो परंपरा थी भारत में ऋषियों की अगर परंपरा से धर्मशास्त्र विकसित हुआ तो हमने देखा कि एक बहुत बड़ा और बहुत शक्तिशाली एक समाज का सिस्टम, एक सोशल सिस्टम डिराइव हुआ, ठीक है। और इसीलिए धर्म को समाज का एक बहुत इंपॉर्टेंट अंग माना गया। तो बहुत ही एंशिएंट टाइम से ये जो धर्म है या जो Religion है वो एक संस्था की तरह है और समाज के अस्तित्व को बनाए रखने में बहुत मदद करता है। तो हमारा जो अस्तित्व है, समाज का जो अस्तित्व है या मनुष्य का जो अस्तित्व है वो धर्म से बहुत हद तक निर्धारित होता है, क्योंकि हमारे कर्म, हमारा रहन सहन, हमारा जीवन, हमारे मूल्य बहुत कुछ हम हद तक हमारे धर्म से ही संचालित होते हैं। अब देखा जाए कि समाज का जो प्रयोजन है, यानी जो हमा, हमारी जो सोसाइटी है इसका जो प्रयोजन है, प्रयोजन यानी कि एम या उद्देश्य या इस, इसका जो आ, जो ऑब्जेक्टिव है वो बेसिकली क्या है कि जो मेंबर्स ऑफ द सोसाइटी हैं, ठीक है, यानी कि इंडिविजुअल्स, इन इंडिविजुअल्स को फ्रीडम देना, इनको इक्वालिटी देना और इनको फ्रेटर्निटी देना, यही सब तो हैं, इन सब आदर्शों की उपलब्धि कराना। तो ऐसे ही प्रयोजन को आप देखेंगे कि धर्म भी चाहता है। धर्म भी तो यही कह रहा है कि हर एक व्यक्ति स्वतंत्र है, सब समान हैं और आपस में प्रेम करो, विश्व बंधुत्व। तो ये सब धर्म और समाज दोनों के प्रयोजन लगभग एक ही हैं और इसीलिए ऐसी ऐसी उम्मीद की जाती है और ऐसा कहा भी जाता है कि जो धर्म होता है वो लोगों को एक सूत्र में बांधने का काम करता है। ये बहुत सारे लोग हैं, ये धर्म के कारण ही जुड़ते हैं, ठीक है। जैसे कि आप जो भी फीस्ट और फेस्टिवल्स होते हैं, त्यौहार होते हैं, हम लोग मनाते हैं, वो धर्म के कारण हमें आपस में जोड़ता है। और कुछ लोग तो यहाँ तक कहते हैं कि जितना लैंग्वेज, नेशनैलिटी या आपका कास्ट आपको नहीं बांधता, उससे कहीं ज़्यादा आपका Religion आपको बांधता है। तो आप दुनिया में कहीं भी होते हैं, आप अपने Religion के लोगों के साथ एक इंटीमेसी फील करते हैं, एक बिलोंगिंगनेस फील करते हैं और इसीलिए communities फॉर्म होती हैं जिनके बारे में हम लोग ऑलरेडी पहले communities को डिस्कस करते हुए पढ़ चुके हैं। और इसीलिए ईसाई धर्म हो, इस्लाम धर्म हो और बहुत सारे अलग-अलग भाषा, जाति, राष्ट्र और राज्य के लोगों को एक सूत्र में बांधने का ये काम किया है। तो धर्म ने विश्व बंधुत्व को, यानी जो फ्रेटर्निटी है, उसको जितना बढ़ाया उतना मुझे नहीं लगता कि सोसाइटी के किसी भी सिस्टम ने या किसी भी institution ने बढ़ाया होगा। लेकिन आपको एक बात का ध्यान रखना होगा कि यही बिलोंगिंगनेस, यही जो आ, मम और अहम की भावना है, इसी ने इस इसका सबसे ज़्यादा नुकसान भी किया। तो सोसाइटी में सबसे ज़्यादा प्रेम और सौहार्द धर्म के कारण फैला और सोसाइटी में सबसे ज़्यादा युद्ध अगर हुए हैं या सबसे अधिक मार काट हुई है तो वो भी धर्म के नाम पे हुई है। तो आप जानते हैं कि धर्म के नाम पे ही लोगों ने तो सेवाएं की, यानी स्कूल्स बनवाए, हॉस्पिटल्स बनवाए। अभी भी लोग धर्म के नाम पे ये सारी धर्मशालाएं बनाते हैं, बहुत सारे काम करते हैं। तो समाज सेवा का काम जो है, जो social services है, वो धर्म के नाम पर या धर्म के द्वारा, धार्मिक लोगों के द्वारा किया जाता है। लेकिन यही धर्म जो है जब आपके अंदर सुपीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स के रूप में या रिगरिज्म के रूप में आता है और आपके अंदर के डिविजनिज्म को बढ़ाता है, तब ये बहुत कुत्सित रूप का हो जाता है। और इसीलिए हमें समझना होगा कि धर्म का मूल क्या है, धर्म का मेन जो उद्देश्य है, मुख्य उद्देश्य है वो क्या है, उसी को लेके साथ में चलना है। तो समाज का जो अंतिम लक्ष्य है कि मानव का परम कल्याण होना चाहिए, वही धर्म का लक्षण है। और इसीलिए हमें समाज में धर्म को एक अनिवार्य स्थान तो देना ही है, एक नेसेसरी प्लेस प्रोवाइड कराना है, मगर ये जानते हुए, ये समझते हुए कि ये एक अंधविश्वास नहीं है और इसके सच्चा, इसके जो सच्चे अर्थ हैं उनमें ही इनको समझा जाए तो मनुष्य के अंदर हम एक प्राकृतिक रूप से जो श्रद्धा देखते हैं उसका सही यूज़ कर सकते हैं। क्योंकि ह्यूमन बींग्स जो है उसके अंदर फेथ करने की, विश्वास करने की एक अपनी कैपेसिटी है, वो एक नेचुरल कैपेसिटी है कि वो किसी न किसी चीज़ में विश्वास करेगा ही करेगा। वो भले ही कोई मीन चीज़ होती है, वो हायर चीज़ होती है, वो कुछ भी हो सकती है, लेकिन श्रद्धा तो मनुष्य रखता ही है, किसी न किसी चीज़ में वो रखता है। और इसीलिए जो धर्म है वो हमें अलग करता है मनुष्य को जानवरों से या पशुओं से। तो मनुष्य और जानवर एक नहीं हैं। ऑल्दो हम एनिमल तो हैं ही, in Aristotelian sense we are all animals, rational animal, social animal, political animal, हम लिंग्विस्टिक एनिमल हैं, हम स्पिरिचुअल एनिमल हैं, लेकिन हम मेयरली एनिमल नहीं हैं। और क्यों नहीं हैं? क्योंकि हमारे अंदर धर्म अधिक है, ठीक है। तो एक महाभारत का श्लोक भी आपने सुना होगा, उसमें कहा गया है कि आहार निद्रा भय मैथुनम च सामान्यमेतत् पशुभिर्नराणाम धर्मो हि तेषाम अधिको विशेषो धर्मेण हीना पशुभिः समाना। इसका अर्थ है कि जो आहार, निद्रा, भय और मैथुन है, यानी कि जो फूड है, स्लीप है, फियर है और सेक्स है, ये चार चीज़ें, food, sleep, fear and sex, ये चार चीज़ें मनुष्य और पशु दोनों में समान होती है। धर्मो ही तेषाम अधिको विशेषो, धर्म ही एकमात्र ऐसा है जो मनुष्य में अधिक है, और धर्मेण हीना पशु भी समाना, धर्म से हीन जो मनुष्य है वो पशु के समान है, ऐसा कहा गया है। इसीलिए बार-बार आपसे ये उम्मीद की जाती है कि आप धर्म के सच्चे अर्थ को समझें, धर्म के गलत अर्थ को ना समझ लें, और धर-, कौन सा धर्म ज़रूरी है, कौन सा धर्म सोशल इंस्टीट्यूशंस के लिए इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करता है या समाज की उस संस्था या उस इकाई के रूप में इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करता है जो समाज के उद्देश्य को पूरा करता है, ये समझने के लिए धर्म के अर्थ को आप, आपको बहुत बारीकी से समझने की ज़रूरत है। और इसीलिए धर्म का महत्व कभी भी कम नहीं होगा, धर्म का हमेशा महत्व रहेगा। किसी राज्य के अंदर भी Religion का महत्व है और इसके बाहर भी Religion का महत्व है। और इसीलिए कहा जाता है कि हर एक धर्म का ये कर्तव्य है कि वो अपने फॉलोअर्स को या धर्म के जो अनुयायी हैं उनको टॉलरेंट बनाए। ये जो रिलीजियस टॉलरेंस है ये बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जब कोई धर्म सभी मनुष्यों को, अ, अपने और पराये की कोटि में बांट देता है कि ये मेरा है, ठीक है, ये मम है और ये दूसरे का है या ये पर है, तब दिक्कत आती है। क्योंकि ऐसा जो भी धर्म सिखाएगा वो धर्म फिर धार्मिक, अ, व्यक्ति उत्पन्न नहीं कर सकता। लेकिन हम देखते हैं कि लगभग हर, हर धर्म में इस तरीके की बात की जाती है, है ना। जैसे कि आप देखेंगे क्रिश्चियनिटी में ख्रिस्ती और पैगन है, मुसलमानों में, अ, काफिर, अ, शब्द प्रयोग होते हैं, हिंदुओं में म्लेच्छ कहा जाता है कि हिंदू और म्लेच्छ अलग हैं। तो इस तरीके के विभाजन लगभग हर धर्म में देखने को मिले हैं। इसीलिए कहा जाता है कि किसी भी धर्म को, अ, धर्म समझना और बाकी धर्म को अधर्म समझना ये एक हिस्टोरिकल, अ, एरर है, यानी एक ऐ-, ऐतिहासिक भूल है। हमें ऐसा नहीं करना चाहिए कि कोई मेरा धर्म धर्म है, दूसरे का धर्म अधर्म है या कुधर्म है, ऐसा नहीं कहना चाहिए। और यही जो गलती हुई है लोगों से, यही जो गलती आज भी लोग कर रहे हैं कि अपने धर्म को महान या सबसे अधिक इम्पॉर्टेंट समझते हैं और दूसरे के धर्म की निंदा करते हैं या उसे छोटा समझते हैं, उसी के कारण युद्ध होते हैं, उसी के कारण जो है जन धन की हानि होती है। इसलिए हमें समझना पड़ेगा, कुछ बातें बहुत इंपॉर्टेंट हैं, जैसे कि आपको समझना पड़ेगा कि जितने भी धर्म हैं वो सभी जो है वो ईश्वर को प्राप्त करने के साधन हैं, ठीक है। ईश्वर को प्राप्त करने का कोई यदि एक साधन है तो वो धर्म है, ठीक है। और लेकिन सभी के साथ जैसे हम कहेंगे एक बीमारी की अगर कोई एक आ, आ, बीमारी का कोई एक इलाज है तो वो है दवाई, ठीक है। लेकिन हर एक बीमारी के लिए हर एक दवाई तो नहीं चल सकती, या आप कहिए कि हर हर एक व्यक्ति को एक ही दवा दे दें, ऐसा भी नहीं हो सकता। इसीलिए अलग-अलग धर्म हैं और सभी मनुष्यों के अपने अलग-अलग रास्ते हैं, ठीक है। फिर दूसरी बात हमें ये समझनी पड़ेगी कि जो सभी धर्म हैं उनकी जो मूल शिक्षा है, उनका जो जो मॉरल है वो सबका एक ही है और उन सब में यूनिटी है। वो सब एक ही बात कहते हैं। जैसे कबीर दास ने कहा था कि दो जगदीश कहाँ ते आए, ये दो जगदीश कहाँ से आए, सब एक ही है। इसके अलावा आप देखेंगे कि ईश्वर अल्लाह तेरो नाम सबको सन्मत दे भगवान। महात्मा गांधी हमेशा कहते थे कि ईश्वर और अल्लाह सब तुम्हारा ही नाम है। मोहम्मद इकबाल ने कहा था मज़हब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना। तो जितनी भी ये जो उक्तियाँ हैं, सुक्तियाँ हैं, अगर उनको आप ध्यान से देखोगे या ऐसे श्लोक की यह परमर्म न स्पृशेत सधार्मिकः, तो आपको समझ में आएगा कि जो दूसरों के मर्म को नहीं समझता वो धार्मिक ही नहीं है। तो सबका मॉरल एक ही है और वो है सर्विस और वो है सेमनेस, यानी कि हमारी यूनिटी, यानी कि आइडेंटिटी, जो कि वेदांत भी आपको सिखाता है। हम सब एक हैं तो आपस में बैर नहीं रखना है। ईश्वर अल्लाह दोनों एक ही हैं, इनके नाम पे नहीं लड़ना है। दो जगदीश नहीं हैं, ये सिर्फ हमारे गॉड तक पहुँचने के अलग-अलग रास्ते हैं। जिस तरीके से भक्ति मार्ग है, ज्ञान मार्ग है, कर्म मार्ग है, राजमार्ग है, राजयोग, ये सब अलग-अलग मार्ग हैं। जिसको जो सुविधा लगेगी उस मार्ग से जाएगा, जिसको जिस रूप में ईश्वर को पूजना होगा उस रूप में जाएगा, जिसे समझ में आएगा अल्लाह को पूजे अल्लाह को पूजेगा, जिसे समझ में आएगा क्राइस्ट को पूजे क्राइस्ट को पूजेगा, जिसे समझ में आएगा बजरंग बली को पूजे वो बजरंग बली को पूजेगा। इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, सब अल्टीमेटली एक ही ईश्वर को पूज रहे हैं। ये हमें समझना पड़ेगा, ठीक है। फिर हमें समझना पड़े पड़ेगा कि ये जो धर्म है उन सभी को अपना प्रचार प्रसार करने की पूरी आज़ादी है, यानी कि जो धर्म प्रसार है, धर्म को आगे बढ़ाना, वो सबका हक है। लेकिन ये जो धर्म परिवर्तन है, जिसे आप कन्वर्जन कहते हो, ठीक है ना, कन्वर्जन, ये हमेशा व्यक्ति पर, इंडिविजुअल्स पर डिपेंड होना चाहिए। आज कोई भी व्यक्ति, संविधान भी हमें ये आज़ादी देता है और लगभग हर हर एक सभ्य समाज में ये मान लिया गया है कि कोई भी एडल्ट, कोई भी व्यक्ति जो 18 साल से ऊपर का है, वो स्वेच्छा से अपना धर्म परिवर्तित कर सकता है, वो चाहे तो किसी और धर्म में जा सकता है। अंबेडकर जी ने भी यही किया था और बहुत सारे लोगों ने ये प्रैक्टिसेस, ये एक्सपेरिमेंट्स किए हैं कि उन्हें अगर अपना धर्म या कोई अन्य धर्म समझ में नहीं आया तो वो चेंज हो जाते हैं। बहुत सारे फॉरेनर्स इंडिया में आके हिंदू धर्म अपना लेते हैं और बहुत सारे इंडियंस यहाँ से जाते हैं और अपना धर्म छोड़ के क्रिश्चियन क्रिश्चियनिटी अपना लेते हैं। तो इसलिए ये सारी चीज़ें हमें समझनी पड़ेगी कि कोई दिक्कत नहीं है, जिसे जो धर्म अपनाना है अपनाए, जिसे जिस रास्ते पे चलना है चले, बस आपको उसके मॉरल और उसके मेन जो education है उनको ध्यान में रखना है। और इसीलिए अगर कोई चाहता है कि वो एक वर्ल्ड वर्ल्ड Religion बना दे तो ऐसा कोई वर्ल्ड Religion कभी नहीं बनेगा। हमेशा ये सारे Religion या डिफरेंट रिलीजन्स एग्जिस्ट करेंगे, उनके बीच में आपको समभाव रखना पड़ेगा, सर्वधर्म समभाव। इसकी बात किसने की थी? महात्मा गांधी ने। महात्मा गांधी ने बहुत ही ज़ोर शोर से सर्वधर्म समभाव की बात की थी। उन्होंने कहा था कि सारे धर्म एक जैसे ही पूजनीय हैं, सभी का एक जैसा सम्मान करना चाहिए और सभी धर्मों के प्रति हमें एक जैसा भाव रखना चाहिए। और इसी के कारण जो है धर्मनिरपेक्षता भी उत्पन्न होती है, जिसके बारे में आगे की क्लास में बात की जाएगी। और गांधी जी के ही प्रभाव से चाहे वो डॉक्टर भगवान दास रहे हों, डॉक्टर राधा कृष्ण रहे हों या टॉयनबी रहे हों, उन सबने धर्म के समन्वय की बात चलाई। ठीक है, टॉयनबी तो यहाँ तक कह गए कि चार ही धर्म जो हैं वो दुनिया में सबसे महान हैं और उसमें वो रखते हैं हिंदू, इस्लाम, क्रिश्चियनिटी और महायान बुद्धिज़्म। इसको वो कहते हैं कि दुनिया के चार सबसे महान धर्म हैं। उन्होंने कहा कि हिंदू धर्म जो है वो ज्ञान को यानी नॉलेज को, और इस्लाम जो है वो भावना को या संवेदना को, जिसे आप आप क्या कह सकते हैं, प्रेम भी कह सकते हैं, लव कह सकते हैं या फ्रेटर्निटी कह सकते हैं। क्रिश्चियनिटी ने सेवा को, ठीक है, सेवा यानी सर्विस को, और महायान बुद्धिज़्म ने समाधि को, समाधि को महत्व दिया है। और ये कहते हैं कि ये चारों बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, ज्ञान, भावना, संवेदना और समाधि। इनका समन्वय करना बहुत ज़रूरी है, नॉलेज बहुत ज़रूरी है, फ्रेटर्निटी ज़रूरी है, सर्विस ज़रूरी है और अल्टीमेटली समाधि, ये ज़रूरी है। और इसीलिए सभी धर्मों को एक जैसा ट्रीट करना चाहिए और सच्चा धार्मिक वही है जो अपने धर्म के साथ-साथ अन्य धर्मों का भी सम्मान करे और उन्हें जानने समझने की कोशिश करे। और यदि ऐसा हो जाता है तो आप देखेंगे कि जितने ये कॉन्फ्लिक्ट्स हैं, जैसे धर्म के नाम पे आज जो वार चल रहे हैं, ठीक है, वो नहीं होंगे। और बहुत सारे जो आ, आ, अलग कॉन्फ्लिक्ट्स हैं नेशन के अंदर ही जो कॉन्फ्लिक्ट्स हैं अलग-अलग धर्मों में, जैसे हमारे हमारे देश में भी कई बार जो धार्मिक सांप्रदायिक लड़ाइयाँ हो जाती हैं वो सब नहीं होंगी। और धर्म का इतिहास इस बात की पुष्टि करता है कि यदि धर्म को ठीक से समझ लिया जाए तो धर्म के नाम पे झगड़े नहीं होंगे, और यदि इसे समझने में गलती की जाए तो विश्व युद्ध तक हो सकता है। तो I hope कि आपने धर्म के मर्म को समझ लिया होगा और आप इसे और अच्छे से समझने की कोशिश करेंगे, अपना फिलोसॉफिकल माइंड यूज़ करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि अल्टीमेटली धर्म के मेरिट्स और Demerits क्या हैं और धर्म को हम कैसे समझें, Religion को हम कैसे समझें, और जब दोनों को इक्वेट करके हम एक सोशल institution के तौर पे इसको देख रहे हैं तब हम इसको कैसे समझें। तो मैं आशा करती हूँ कि आप लोगों को क्लास का ये कंटेंट जो है समझ में आया होगा। अगर आपका कोई क्वेश्चन होगा या कोई भी सवाल होगा तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर कहीं पर किसी को कोई ठेस पहुंची हो तो मैं पहले से ही माफ़ी मांग लूँ, क्योंकि धर्म एक ऐसा विषय है जिस पर कुछ भी बोलने से पहले चार बार सोचना पड़ता है कि जाने कब कहाँ किसकी आस्था जो है वो हर्ट हो जाए। मगर मैंने पूरी कोशिश की है कि इसको एकेडमिक रखा जाए, इसे कोई भी धार्मिक टच देने की कोशिश नहीं की गई है। इसलिए आप इसी भावना से एक दार्शनिक बुद्धि के साथ ओपन माइंड से इस कंटेंट को कंज्यूम करेंगे और you are free to give your opinion and be opinionated about the religion as a social institution. So thank you so much everyone. मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।